Military Convoy लगातार गाजा पठ्टी की तरफ बढ़ता हुआ और आपको कई इस तरह के जो Heavy Equipments है और साथ जो Israeli Defense Forces के जवान है देखिए Ready to Fire Position में ये पूरी तरह से आगे बढ़ते हुए आपको बता दू कि ये लगातार गाजा बॉर्डर की तरफ इस तरह के हमें Special Forces और साथ जो अस इस पूरे एरिया को कॉड़न कर दिया गया है गाजा के पास के जितने भी बड़े शहर है ओके आइधिंक फारिंग हुई है और आपको दिखाए देगा सब लोगों को सब लोगों को यहां पर शेल्टर लेने के लिए कहा गया है हमें भी चाले इंगे मां रंद रंद कि छल्दी कम कम रॉकर्ट्स फाइर के जा रह대heart है और हमें में इसरायली पोर्चेस के साथ में यहां पर जुकने के लिए कह दिया गया है क्योंकि नज़ीक में यहां पर कोई बंकर नहीं है ठीक कमर्मैन मां के पीछे यहां पर आपको दिखाए दे रहा है कि रॉकित जा रहा था कि यहाँ पर लगातार फायरिंग की जा रही है और जैसे जैसे यहाँ पर नजदीक आते जा रहा है गाज़ा बार्डर के फायरिंग बहुत ज़्यादा देखिए मेरे केमरे में मान आपको पैन करके दिखाएंगे इस्राइली डिफेंस पोर्सेस के जवान भी तुरंत हमारे साथ में कवर ले चुके हैं और मतलब साफ है कि कुछ सेकेंड्स तक हमें ऐसे ही बैठे रहे ना है ओके सो औल क्लियर बोल दिया गया है इस तरह कि यहां पर 10 सिच्वेशन चलती है कुछ सेकेंड्स आपको मिलते हैं यहां पर अपने आपको बचाने के लिए और जैसे हम वाक्तुरू कर रहे थे हमें रिपोर्ट फाइल कर रहे थे हमें रॉकेट्स के आवाज सुनाए दी और हमें भी तुरंत हमाफ की जिगा देगे एक सुल्जर के हाथ में चोड भी लग गई है उसे खून आ रहा है और इस तरह के 10 सिच्वेशन के बीच में लग जादा गाजा बॉर्डर के नजदीक जा पाएं और यहीं चीज हमें यहां पर देखते को मिल रही है इस पूरे एरिया को कॉड़न आफ कर दिया गया है क्योंकि यह गाजा बॉर्डर के काफी नजदीक का एरिया है जो इस जाली फोर्सेस आपको दिखाए देगा किस सरह स से एक कॉन्वाइ में हेवी एक्विप्मेंट्स के साथ में मूव कर रही है जैसे ही वो मूव कर रहे थे इस चेक्पॉइंट पर पहुंचे हम अपनी रिपोर्ट फाइल कर रहे था और तभी रॉकेट मेरी बाएं दिशा से आया और हवा में आयान डोम्द्यों से नूट् जा रहे है साब संकेप कि इसराइल की तरफ से जिटने भी बंबारी हो रही है हमास अपना सर नीचे जुकाने के लिए तयार नहीं है जिसका आपने एक जलक अभी हमारे इस रिपोर्ट में देखा और जिस तरह से यहाँ पर फोर्सेज मूव कर रही है इस पूरे एरिया को कोडन कर दिया गया है मेरे कैमरेमेंट मान आपको पैंद करके दिखाएंगे यह जो एरिया जो इस तरफ जा रहा है मेरे दाई तरफ इसके आगे कोई भी सिविलियन मूव्मेंट अलाओ नहीं है विदाउट आक्रिडेशन विदाउट पेशल परमीशन आप यह मान की चलि आगे देखिए मेरे पीछे भी यहां पर पुलिस ने इस बैरिकेटिंग की विए इसके आगे वो जाने नहीं दे रहे हैं और आप समझ जाएए कि अगर किसी भी दिशा में आप बढ़ रहे हो और इस तरह के चौराहे पर हो चौराहे में से दो रास्ते अगर बंद कर दिय गये हो तो फिर कोई बहुत ऑप्शन रहता नहीं है और ये इसलिए टैक्टिक्स अपना आई गई है इसराली डिफेंस फोर्सेज द्वारा कि अगर हमास के आतंकी इस तरफ बढ़े तो फिर उन्हें बिल्कुल भी ना घुशने के लिए मौका मिले और अगर वो एक बार जाएं तो फिर उन्हें आगे जाने के लिए भी बिल्कुल मौका नहीं मिले वो देखिए जैसे मैं आपको बता रहा था सारी गाडियों को जिनका मिलिटरी से वास्ता नहीं है उन्हें वापस भीजा जा रहा है केवल और केवल इस्राइली डिफेंस फोर्सेज ही इन दो में जाने के लिए अलाउड है में इदाएं तरफ और मेरे पीछे बहुत ही जादा टेंस सिच्वेशन है और आपने देखा कि कुछी सेगेंस का समय मिलता है यानि मतलब साफ है कि हमास अब भी लगातार फायरिंग कर रहा है और इस्राइल को चुनौती दे रहा है कि जितन सब्सक्राइली डिफेंस पोर्सेस के ठीकानों पर दागे कंटिनूसली जाएंगे कैमरमन मान के साथ मैं आशिस सिंग गाजा बॉर्डर के पास से एबीपी नियूस के लिए